हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो शिवा लर्निंग फॉर मोर अपडेट्स यू कन आपको बता है कि 16 तारिक को उसकी आंसर किया आने वाली है उससे पहले हमने इसका थोड़ा कट ओफ का एनलाइज करा है सबसे पहले हम जाते हैं 2018 की बात करते हैं तो 2000 में जो पेपर आया था वह सभी जानता है कि थोड़ा हार्ड सा और उसमें कट ओफ 74 गई थी तो 2018 के हिसाब से अगर इस बात की बात करें तो मैंने पिछली वीडियो में अपनी बताया है जो हम पेपर का एनलाइज कर रहे थे तो पिछली बार से एक्जाम काफी इजी आया आया है तो एस कंपेर टू तो 2018 थोड़ा इजी है मला मौडरेट है बट कंपेर करें 2018 से तो इजी है अगर हम प्रॉपर बात करें इसकी तो 2019 की बात करें खाली तो अगर आपको एडवांस के लिए नंबर कर चाहिए होते तो इजी के हिसाब से हम 95 प्लस कह सकते हैं कि जरू जाए तो इस बार वेपर ऑनलाइन भी हुआ है तो कुछ स्टुडेंट्स को दिक्कत आई है तंक से प्रेपेरेशन नहीं थी और एक्जाम तीन महीने पहले हो यानि कि जिन्वरी में थ्री मंस का गैप है तो तीन महीने में काफी हद तक प्रैक्टिस हो जाती है वैसे तीन से पंद्रा मार्स का फरक आ सकता है कट ओफ में तो अगर अनिलाइस कट ओफ की ऐसे बात करें तो हम कट ओफ 80 से 85 तक जा सकती है तो जो अगर आप ने आप जो सोल तारिक को एक्जाम आंसर किया जाएगी उससे आप अपने मार्स मिलाते हैं अगर आपके 80 से 85 प्लस होते हैं अगर तो आप 85 को भी पार कर लेते तो आप मोस्ट प्रोबैबली कट ओफ को पार कर लेंगे और आपका अच्छा स्कूर कर सकत हैं तो यह थी छोटी सी एनेलाइज हमने करके देखी अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए और ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल शिवा लड़नी को सब्सक्राइब करें मिलते नहीं वीडियो में ऐसी नहीं जानकारों के साथ तब तक के लिए धन्यवाद झाल झाल झाल